नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel YK online education में। उम्मीद है आप सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। दोस्तों, एलटी की आप लोग तैयारी कर रहे होंगे और आपका सिलेबस क्या इसमें रहने वाला है या क्या होगा, किससे प्रश्न बनेंगे, वो मैं आपको पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुकी हूँ। और जैसे कि अब मैंने बताया ना कि इस बार फिफ्टी फिफ्टी नंबर का आपका हो गया है, तो इसी अकॉर्डिंग आपको तैयारी करनी है। फिफ्टी नंबर आपका सब्जेक्टिव आएगा और फिफ्टी नंबर आपका अदर जो शिक्षण अभिरुचि हो गया, तर्क शक्ति हो गया और इस तरह की चीज़ें उसमें रखी गई हैं। दोनों ही सिलेबस में आपको अलग अलग वीडियोस में डिस्कस कर चुकी हूँ। आप लोग पिछली वीडियो अगर आपने नहीं देखे तो आप ज़रूर जा कर के देख लीजिए। और मैंने बताया था कि मैं यहाँ पर हिंदी से तैयारी करवा रही हूँ, तो मैं अपना पूरा बेस्ट देने की कोशिश करूँगी, जहाँ तक मुझसे बन पड़ेगा मैं आपकी मदद ज़रूर करूँगी। तो देखिए, मैंने आपसे पहले शुरू से ही जब मैं कहती थी कि आप चाहे किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, आप NCERT को ज़रूर पढ़िए, क्योंकि अगर आप NCERT को बहुत अच्छे से पढ़ लेते हो ना तो आपका 50 से 70 परसेंट का जो सिलेबस है वो कवर यहीं से हो जाता है। तो नाइन्थ से ट्वेल्थ तक का मैंने यहाँ पर सीरीज़ चलाया था, तो नाइन्थ टेंथ और नाइन टेंथ का हमारा पूरा कवर हो चुका है। अगर आपने नहीं देखा है तो मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट बनी हुई है, नाइन्थ के अलग से सीरीज़ है, टेंथ का अलग से सीरीज़ है। तो आप लोग प्लेलिस्ट में जा कर के मेरे चैनल पर जब आप जाएंगे तो वहाँ पर प्लेलिस्ट पर क्लिक करना और प्लेलिस्ट में आपको अलग सी प्लेलिस्ट आपको दिखी दिखेगी, जहाँ पर नाइन्थ का NCERT अलग है, टेंथ का अलग है। तो आप उनको ज़रूर पढ़िए। मैंने बताया है कि कैसे आपको पढ़ना है और कहाँ से आपके प्रश्न बनते हैं, ठीक है। तो देखिए, इसी तरह से अब हम इलेवेंथ का यहाँ पे पढ़ रहे हैं। इसमें भी मैंने बहुत सारे पढ़ पढ़ा चुकी हूँ मैं आपको, और इसी सीरीज़ में हमारा अगला है आज मीरा को लेकर के। तो देखिए, मैंने आ, कई लोग पूछ रहे थे कि आ, मैम जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग कैसे हमें तैयारी करनी चाहिए। तो देखो, सबसे पहले तो आपका जो सिलेबस है उसको आप प्रिंट करा लीजिए, प्रिंट आउट निकाल दीजिए और जो आपकी स्टडी टेबल है वहाँ पर आप उसको रख दीजिए। क्योंकि क्या होता है ना कि अब, अब आपके फ़ोन में पीडीएफ है तो आप बार बार उसको देखते तो नहीं होंगे, तो जब आपके सामने चीज़ें होंगी तो आप उसको बार बार आपकी नज़र पड़ेगी। तो आप क्या करेंगे, जब आपका डाउनलोड हो जाएगा तो उसमें जो टॉपिक हैं उनको आप पॉइंट टू पॉइंट कवर करते रहेंगे, वन बाय वन आप उनको पढ़ेंगे और जो टॉपिक आपका क्लियर हो जाएगा उसको आप टिक करते जाएंगे, है ना। इससे क्या होगा कि आपको पता चलेगा कि आपके कितने आ, कितना सिलेबस आपने किया है और कितना रह गया है, तो वो फिर कोई छूटेगा नहीं। तो ये बहुत अच्छी ट्रिक है, इसको आप ज़रूर अपना दीजिए। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि जो मीरा वाला टॉपिक है वो आपके कहाँ पर आपके सिलेबस में है। हालांकि ये NCERT में है, क्लास इलेवेंथ की ये बुक है और यहाँ से माफ़ कीजिएगा क्लास इलेवेंथ की ये बुक है, मैं यहाँ से आपको पढ़ा रही हूँ और आपके सिलेबस में इसको कहाँ आपको देखना है तो देख लीजिए।
आ, अगर आपके पास सिलेबस है तो आप उस उसके साथ इसे मैच कर सकते हो। मीरा वाला टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं और आपके सिलेबस में दिया हुआ है, थर्ड यूनिट है हिंदी काव्य में आदिकालीन एवं भक्तिकालीन काव्य। देखो अमीर खुसरो उसमें है, चंदबरदाई है, कबीर हैं, जायसी हैं, सूर, तुलसी और मीरा। ये तो बहुत ही फेमस कवि हैं, इनके बारे में तो हमेशा प्रश्न बनते हैं। तो कबीर का इसके जस्ट पहले मैंने आपको कबीर वाला टॉपिक पढ़ाया है, तो इसका मतलब कबीर हम कंप्लीट कर चुके हैं। उसको आप पिछले वीडियो में देखिए और उसको टिक कर दीजिए। फिर आज हमारा मीरा वाला टॉपिक चल रहा है, तो यहाँ से जो प्रश्न बनेंगे उनको आप पढ़ेंगे। इससे अदर भी कोई जानकारी होगी तो मैं उसे भी ज़रूर बताऊंगी। फिलहाल यहाँ आप मीरा वाला टॉपिक टिक कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। चलिए साथ ही साथ आप अपना कॉपी पेन ले लीजिए, जहाँ भी आपको नोट करना हो आप ज़रूर करिएगा। देखिए सबसे पहले तो आपको ये पंक्ति ध्यान रखनी है, घायल की गत घायल जाने हियणो अगड़ा संजोए, जौहर की गत जौहरी जाने क्या जानिया जण खोए। तो ये लिया गया है मीराबाई की पदावली से, जिसका संकलन किया है, जिसका संपादन किया है किसने, परशुराम चतुर्वेदी जी ने। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है ये पंक्तियाँ, क्योंकि कई बार आपको डायरेक्टली पंक्तियाँ पूछी जाती हैं कि किसके द्वारा लिखी गई है। तो ये सबसे पहला तो आपका एक प्रश्न यही बन गया है ना। चलिए इसके बाद देखिए मीरा के बारे में सामान्य जानकारी हम देख लेते हैं। इनका जन्म चौदह सौ अट्ठानबे कुड़की गांव यानी कि मारवाड़ रियासत में हुआ था। प्रमुख रचनाएं मीरा पदावली, नरसी जीरो मायरो या माहेरो, मृत्यु हुई थी पंद्रह सौ छियालीस में। तो ये दो रचनाएं आपको बहुत ध्यान रखनी है, मीरा पदावली और नरसी जीरो मायरो। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। मीरा सगुण धारा की महत्वपूर्ण भक्त कवयित्री थी। फिर अगला ये नोट कर लीजिए, मीरा किस भक्ति धारा में आती हैं। देखो भक्तिकाल को हमने आपको यदि आपने पढ़ा होगा कि जो भक्ति काल है वो उसकी दो काव्य धाराएं हैं, एक तो है सगुण, ठीक है, और दूसरी क्या है, निर्गुण। और जो कबीर हैं वो निर्गुण हैं, ठीक है। निर्गुण यानी कि निरा, निराकार भक्ति का जिन्होंने निरा, निराकार भक्ति का जिन्होंने जिन्होंने बात की है, ठीक है। तो कबीर निर्गुण में आएंगे। सगुण में कौन है, सूर, तुलसी, मीरा, ठीक है। तो यहाँ पर आप ध्यान, जिन्होंने सगुण, ईश्वर के सगुण साकार, क्योंकि मीरा ईश्वर को एक मनुष्य के रूप में सगुण साकार रूप में देखती थी भगवान श्री कृष्ण को, तो इसलिए मीरा को हम सगुण भक्ति धारा के कवयित्री के रूप में हम उसे देखते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखो एक व्याकरण की दृष्टि से भी आपका यहाँ पर एक प्रश्न क्लियर हो जाता है। कई बार आपको वर्तनी शुद्धि में पूछा जाता है कि कवयित्री की वर्तनी शुद्धि क्या होती है। देखो मैं जब भी आप पढ़ते हो ना, मैं हमेशा आपको कहती हूँ कि आप सिर्फ एक तरह से नहीं, आप मल्टी मल्टीपल तरीके से पढ़ने की कोशिश कीजिए। तो देखिए आपको यहीं पर बहुत सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाती हैं। तो यहाँ पर आपका व्याकरणिक एक वर्तनी आपको शुद्धि, ये बहुत बार पूछा जाता है। तो कवयित्री किस तरह से लिखा जाता है, ये आपका आ, आ, वर्तनी ठीक हो गई है ना। दूसरा आपको पता चला कि मीरा जो है किसकी है, सगुण भक्ति धारा की कवयित्री हैं। तो इस तरह से अगर आप पढ़ते हो, इस तरह से आप, आप अपना नोट्स बनाते हो तो काफ़ी हद तक मैं कह सकती हूँ कि आप बहुत अच्छी आपकी तैयारी हो जाएगी। ये बहुत छोटी छोटी बातें हैं जो हमारे एग्ज़ाम में आती हैं और हम उनको नहीं कर पाते हैं ना। आ, लेकिन निर्गुण भक्ति का प्रभाव भी मिलता है। थोड़ा थोड़ा इन्होंने निर्गुण भक्ति का इनके जो काव्य धारा है वैसे तो सगुण भक्ति की है, लेकिन प्रभाव इनमें थोड़ा बहुत मिलता है। लेकिन पूछा जाए किस भक्ति धारा की है तो सगुण भक्ति का हम ही उसमें लिखेंगे, ठीक है। संत कवि रैदास उनके गुरु माने जाते हैं, बहुत महत्वपूर्ण है, इसको आप नोट डाउन करिए कि जो मीरा के गुरु थे वो कौन थे, संत रैदास थे, ठीक है। बचपन से ही उनके मन में कृष्ण भक्ति की भावना जन्म ले चुकी थी, इसलिए वे कृष्ण को ही अपना आराध्य और पति मानती रही। अन्य भक्तिकालीन कवियों की तरह मीरा ने भी देश में दूर दूर तक यात्राएं की। चित्तौड़ राजघराने में अनेक कष्ट उठाने के बाद मीरा वापस मेवाड़ आ गईं। यहाँ उन्हें यहाँ से उन्होंने कृष्ण की लीला भूमि वृंदावन की यात्रा की। जीवन के अंतिम दिनों में द्वारका चली गईं। माना जाता है कि वहीं रणछोड़ दास जी के मंदिर की मूर्ति में वे समाहित हो गईं। तो यानी कि ऐसा माना जाता है कि मीरा जी ने जो रणछोड़ दास जी यानी कि श्री कृष्ण को कहते हैं, तो उसी मूर्ति में उन्होंने समाधि ले ली थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उन्होंने लोक लाज और कुल की मर्यादा के नाम पर लगाए गए सामाजिक और वैचारिक बंधनों का हमेशा विरोध किया। पर्दा प्रथा आ, का भी पालन नहीं किया तथा मंदिर में सार्वजनिक रूप से नाचने गाने में कभी हिचक महसूस नहीं की। मीरा मानती थी कि महापुरुषों के साथ संवाद, जिसे सत्संग कहा जाता है, से ज्ञान प्राप्त होता है और ज्ञान से मुक्ति मिलती है। अपनी इन मान्यताओं को लेकर वे दृढ़ निश्चयी थी। निंदा या बंदगी उनको अपने पथ से विचलित नहीं कर पाई। जिस पर विश्वास किया उस पर अमल किया। इस अर्थ में उस युग में जहाँ रूढ़ियाँ रूढ़ियों से ग्रस्त समाज और दबदबा था, वहाँ मीरा स्त्री मुक्ति की आवाज़ बनकर उभरी। मीरा की कविता में प्रेम की गंभीरता अभिव्यंजना गंभीर अभिव्यंजना है। तो दूसरा आपको थोड़ा ये वर्तनी भी देखनी है कि अभिव्यंजना किस तरह से लिखा जाता है, ठीक है। उसमें विरह की वेदना है और मिलन की का उल्लास भी। मीरा की कविता का प्रधान गुण सादगी और सरलता है। कला का अभाव ही कला का अभाव ही उसकी सबसे बड़ी कला है। उन्होंने मुक्तक गेय पदों की रचना की। आ, लोक संगीत और शास्त्रीय संगीत दोनों क्षेत्रों में उनके पद आज भी लोकप्रिय हैं। अब मैं जैसे यहाँ पर एक शब्द आया है मुक्तक, तो मुक्तक मुक्तक क्या होते हैं? जब कोई रचना किसी एक ही छंद में पूरी शुरू से लेके लास्ट तक एक ही छंद में आपको मिलती है तो उसे हम कहते हैं मुक्तक। ठीक है, इसको मैं आगे किसी वीडियो में डिटेल से बताऊंगी कि खंड काव्य क्या होता है, प्रबंध काव्य क्या होता है, मुक्तक काव्य क्या होता है, है ना। तो वो हम किसी अगले वीडियो में अच्छे से समझेंगे। फिलहाल के लिए आपको यहाँ ये ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रेम ठीक है, इसके बाद देखिए उनकी भाषा मूलतः राजस्थानी है तथा कहीं कहीं ब्रजभाषा का भी प्रभाव है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि जो मीरा की क्योंकि मीरा का जो जन्म क्षेत्र है, कर्म क्षेत्र है, वो जन्म क्षेत्र बेसिकली कहेंगे, वो कहाँ है? राजस्थान। तो उनकी जो भाषा है उस पर राजस्थानी का प्रभाव विशेषता मिलता है, लेकिन कहीं कहीं क्योंकि बाद में वो वृंदावन ब्रजभाषा वृंदावन की ओर लौट गई थी, तो फिर उनकी भाषा उनकी जो भाषा है उस पर ब्रजभाषा का प्रभाव नज़र आता है। ठीक है, कृष्ण की प्रेम की दीवानी मीरा पर सूफियों के प्रभाव को भी आ, सूफियों का प्रभाव भी देखा जा सकता है। तो यानी कि जो सूफी संत हुए हैं तो उनका भी प्रभाव इन, इन पर मीरा पर देखा जाता है। ठीक है, मीरा की कविता के मूल में दर्द है। दर्द कैसा? क्योंकि वो श्री कृष्ण के प्रति आगाध समर्पित थे और उनसे मिलने की उनके मन में अकाट एक अगाध इच्छा थी। ठीक है, वे बार बार कहती हैं कि कोई मेरे दर्द को पहचान न नहीं, न शत्रु पहचानता नहीं, न शत्रु न मित्र, यानी कि उनके दर्द की पहचान किसी को नहीं थी। ठीक है, चलिए इसके बाद देखिए यहाँ प्रस्तुत पद में मीरा ने कृष्ण से अपनी अनन्यता व्यक्त की है तथा व्यर्थ के कार्यों में व्यस्त लोगों के प्रति दुख प्रकट किया है, है ना। इनका मानना था कि लोग व्यर्थ के कार्यों में ज़्यादा लगे रहते हैं, उससे अच्छा उन्हें भगवान श्री कृष्ण की शरण में उनके भक्ति में लगे रहना चाहिए। पद नरोत्तम दास स्वामी द्वारा संकलित संपादित मीरा मुक्तावली से लिया गया है। तो आगे जो पद यहाँ पे लिया गया है मीरा द्वारा रचित है और कहाँ से लिया गया है? मीरा मुक्तावली से, जिसका संपादन आ, किसने किया था? आ, नरोत्तम दास स्वामी द्वारा संकलित। ठीक है, तो चलिए इसके बाद देखिए अब यहाँ कुछ एक पद यहाँ पे मीरा द्वारा लिखा गया है, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो न कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई। तो कई बार आपसे क्या होता है कि यहाँ से डायरेक्ट प्रश्न बनते हैं कि ये पंक्तियाँ किसके द्वारा लिखी गई हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ये भी आपको ज़रूर पढ़ने हैं, ठीक है। छाड़ दई कुल की कानी कहा करिए कोई, संतन डिग बैठे बैठे लोक लाज खोई। यहाँ पे मीरा कह रही है कि मेरे तो सिर्फ सिर्फ कौन है, श्री गिरधर गोपाल हैं, श्री कृष्ण हैं, और जिनके सिर पे मोर मुकुट है मेरा, मैं उनको अपना पति मान चुकी हूँ, मेरे पति वही हैं। छाड़ दई कुल की कानी कहा करिए कोई, यानी कि मैंने अपनी कुल की जो मर्यादाएं हैं, जो परंपराएं हैं, उन्हें छोड़ दिया है और संतों के संग में बैठ बैठ करके मैंने क्या कर दिया है, अपनी लोक लज्जा को खो दिया है। आ, फिर है असवन जल सींच सींच प्रेम बेली बोई, अब त बेली फैल गई आनंद फल होई। अब मैंने अपने आंसू से क्या कर दिया है, अपने प्रेम की जो बेल है उसको सींचा है, उसका उसमें प्रेम रूपी बीज बोया है, लेकिन अब वो प्रेम बीज इतना ज़्यादा फैल गया है कि अब मैं बहुत आनंदित हूँ अपने इस कृष्ण के प्रति जो मेरा प्रेम है, मैं उसमें क्या हूँ, बहुत आनंदित हूँ, ठीक है। दूध की मथनिया बड़े प्रेम से बिलोई, दधिमती घृत काढ़ी लियो डार दही छोई। यानी कि जिस प्रकार से आ, आपने देखा होगा पहले ही ज़माने में जो मथनियाँ होती थी जिसमें दही डाल करके मट्ठा बनाया जाता था, फिर उससे मक्खन निकाल करके घी निकाल दिया जाता था। तो इस तरह से वो कह रही है कि मेरा प्रेम भी कुछ इसी तरह से है, मेहनत की है मैंने उस प्रेम के सींचने में। और दूध दूध यहाँ पे क्या है, मीरा का प्रेम है, मथनिया बड़े प्रेम से उन्होंने उसको बिलोना, मतलब जैसे मट्ठा बनाते थे ना, छाछ को बनाते थे, तो उसको बिलोना कहते हैं, ठीक है। दधी मथी घृत काढ़ी लियो डारे दही चोई। तो इस प्रकार से जब जो घी है वो क्या है, उनका प्रेम का एक आउटपुट कह सकते हैं हम उनको, है ना। तो इस प्रकार से उन्होंने जब मेहनत की तब जा कर के प्रेम रूपी घी उनको प्राप्त हुआ है। भगत देखे राजी हुई जगत देखे रोई। भक्तों को देख करके खुश हुई हूँ मैं। जो भक्त हैं, भक्त कौन है, जो अब भक्त काल में तो ज़्यादातर लोग भक्त ही थे, ठीक है। तो जो संत थे, जो भक्त थे, जो कृष्ण के प्रति प्रेम रखते थे, उनको देख करके तो वो बहुत खुश होती थी। लेकिन जो जगत हैं, जो जो लोग हैं, जो उनके उन पर मिथ्या आरोप लगाते थे, जो उनको तरह तरह की बातें सुनाया करते थे, तो उनको देख करके वो रोती थी, है ना। दासी मीरा लाल गिरधर तारो अब मोई। तो अब वो कह रहे हैं कि हे हे श्री कृष्ण, मैं आपकी दासी हूँ, अब आप क्या करो, मेरा उद्धार करो, मुझे तारो। अब यहाँ से थोड़ा सा आपको प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं, देखिए कई बार आपसे कैसे प्रश्न, आप अगर आपने पिछला एलटी का पेपर देखा होगा तो वहाँ पर आपने ज़रूर नोटिस किया होगा कि जो इस तरह के जो शब्द हैं ना, उनके अर्थ अक्सर आपसे पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो कहानी मतलब होता है मर्यादा, डिग मतलब सात, बेली मतलब प्रेम की बेल, बिलोना मतलब मथना। जैसे मैंने बताया ना, छाछ को जब मथते थे तब जाकर मक्खन निकलता है, तो बिलोई मतलब मथी, छोई मतलब छाछ सारहीन जो अंश होता है, ठीक है। तो इस तरह से जो आपके पास शब्दावली होती है ना, उसको आप ज़रूर ध्यान रखिए, उनको नोट करते रहिए, क्योंकि आ, कई बार डायरेक्टली आपसे प्रश्न यहीं से पूछे जाते हैं। तो छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं जो हम लोग आ, भूल जाते हैं या ध्यान नहीं देते हैं, और यही चीज़ें जब हमें एग्ज़ाम में पूछी जाती हैं तब हम किताबें टटोलते हैं, और जब हमें सामने ही चीज़ें दिखाई देती हैं तब बड़ा बुरा लगता है कि काश हमने थोड़ा सा इसको भी देख लिया होता। तो इसलिए मैं कहती हूँ कि छोटी-छोटी चीज़ों को आप इग्नोर मत करिए, उन्हें ज़रूर पढ़िए, क्योंकि पेपर आपकी, आपके सिलेबस से ही बनेगा, कहीं बाहर से नहीं आएगा। और छोटी-छोटी चीज़ें जिन्हें हम छोड़ते हैं ना, वही एग्ज़ामिनर क्लिक करता है, क्योंकि हम, हमें एग्ज़ामिनर को भी ये पता है कि बच्चा जो सिलेबस है उसके डीप में घुसा हुआ होगा, लेकिन हमें इतना डीप भी नहीं घुसना है कि हम जो सामने की चीज़ें हैं हम उन्हें इग्नोर करें, है ना। तो छोटी-छोटी चीज़ों को पहले पढ़ना है, बाद में आपके पास समय बचता है तब जाके आप बहुत ज़्यादा डीप घुसिए, अदरवाइज़ ज़्यादा घुसने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है, क्योंकि बेसिक्स ज़्यादा क्लियर होने चाहिए मेरे हिसाब से। तो, तो चलिए आज का वीडियो यहीं पर एंड करते हैं। अगले वीडियो में हम फिर मुलाकात करेंगे आपसे। और अगर इस सेशन से कोई भी डाउट आपके मन में रह गया हो तो आप मुझे एक कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। और मीरा को लेकर के अगर कोई और जानकारी होगी मेरे पास, मेरे नोट्स होंगे, तो मैं उन्हें भी आपको ज़रूर प्रोवाइड कराऊंगी। फ़िलहाल के लिए आप इसको ज़रूर पढ़ते रहिए, पिछले वीडियो आप ज़रूर पढ़िएगा। NCERT का जो ग्यारहवीं का जो सिलेबस मैंने ग्यारह नौ से ग्यारह का हमारा अभी चल रहा है, तो उनको भी ज़रूर देखिए। मैंने इसी तरह से आपको बताया है कि कहाँ से आपके प्रश्न बनने की संभावनाएँ रहती हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। सेशन को शेयर ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। आपके एक लाइक शेयर से ही हमें मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए और दुगनी मेहनत करते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। आप अपना और अपनों का ज़रूर ध्यान रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार।